किसी भी वस्तू या सेवा के पबलिक गुड होने की दो शर्ते होती हैं एक होती है नॉन राइवल्री और दूफरी होती है नॉन एक्स्लूडेबिलेटी नॉन राइवल्री जो होती है वो कंस्यूमर साइट से होती है जबकि non excludability provider side से होती है जैसे मान लीजे कि आपने अगर कहीं पर कोई cinema hall में एक seat book की तो उस seat पर अब आप ही बैठ सकते हैं कोई और नहीं बैठ सकता यानि कि आपने वहाँ पर एक rival situation create कर दी कि जो चीज का प्रयोग आपने कर लिया उसका प्रयोग अब कोई और नहीं कर सकता तो ये कहलाती है rivalry situation जबकि public good में क्या होता है ऐसी कोई rivalry situation नहीं होती provider side पे non excludability का मतलब क्या है कि provider जो है इस सेवा को जो आदमी आपको प्रदान कर रहा है वो कभी भी इस तरह की कोई सीमा नहीं बना सकता कि केवल इन ही लोगों को इस सेवा का फायदा होगा और बाकी लोगों को फायदा नहीं होगा तो pure public good का एक उधारन है राश्ट्रिय सुरक्षा या फिर national defense